हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? हिंदी कक्षा की आखिरी क्लास में आप सबका स्वागत है। आज हम शुरू करेंगे पाठ पंद्रह, कागज़ की आत्मकथा। चित्र पर आधारित गतिविधि। बच्चों, उपयुक्त चित्रों को देखकर आप समझ ही गए होंगे कि इन चित्रों में रंग बिरंगे तरह तरह के कागज़ दिखाए गए हैं। आपकी पुस्तक भी कागज़ की ही बनी होती है। क्या आपको पता है कि कागज़ जिसका आप इस्तेमाल करते हैं, वह कहाँ से मिलता है? इसके बारे में इंटरनेट पर ढूंढिए और नई नई जानकारियाँ प्राप्त कीजिए। पाठ प्रवेश। प्रस्तुत पाठ में हम कागज़ के इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आइए शुरू करते हैं। बच्चों, मैं हूँ कागज़, जिस पर आप लोग लिखते हैं। पहले लोगों के पास कागज़ नहीं था। वे पेड़ के पत्तों, लकड़ी, छाल, चमड़ा, ईंट आदि पर लिखते थे, लेकिन उनको सुरक्षित रख पाना संभव नहीं था। धीरे धीरे लोगों ने मेरा आविष्कार किया। आज मैं आप लोगों को अपने जन्म का इतिहास बता रहा हूँ। साइलून नाम का एक व्यक्ति था, जो चीन का निवासी था। एक बार वह, एक बार वह लकड़ी काटकर सपाट कर रहा था। उसने ध्यान से देखा तो उसे लकड़ी में रेशे दिखाई दिए। उसी समय उसके मन में विचार आया कि इन रेशों की लुगदी से ऐसी चीज़ बनाई जा सकती है जिस पर कुछ लिखा जा सके। फिर क्या था, वह प्रयोग में जुट गया। अनेक प्रयोग करने के बाद आखिर उसने बना ही लिया। हाँ, यह बात ज़रूर थी कि साइलून ने जब मुझे बनाया तब मेरी क्वालिटी अच्छी नहीं थी। मैं मोटा और खुरदरा था। मुझे बनाने का तरीका भी थोड़ा कठिन था, लेकिन धीरे धीरे मेरे रूप को निखारने की कोशिश की जाने लगी। मैं निखरता चला गया। आज तो मुझे अपने रूप पर गर्व है। मिस्र के लोग मुझे बनाने के लिए पेपरस नामक घास का प्रयोग किया करते थे। इसी कारण मुझे पेपर कहा जाने लगा। मुझे जिन रेशों से बनाया जाता है उन्हें सेलुलोज कहते हैं। ये रेशे सभी पौधों में पाए जाते हैं। मुझे बनाने के लिए चीड़, देवदार आदि के पेड़ों की लकड़ी का प्रयोग विशेष रूप से किया जाता है। मुझे कपड़े के रेशों से भी बनाया जा सकता है। मुझे बनाने के लिए पहले लकड़ी के लट्ठों को काटा और छीला जाता है, फिर उसमें पानी मिलाकर आग पर पकाया जाता है। इस प्रकार लुगदी तैयार की जाती है। इस लुगदी को दबाकर कागज़ की परत बनाई जाती है। मुझे बनाने के लिए कई तरह के रसायनों का भी प्रयोग किया जाता है। आजकल मुझे सफ़ेद, रंगीन, चमकदार, मोटा, पतला, पारदर्शी, दानेदार, खुरदरा और रंग बिरंगा बनाया जाता है। मेरे हैंडमेड वाले रूप से बच्चे क्राफ्ट की बहुत सी वस्तुएँ बनाते हैं।
जिस फैक्ट्री में मुझे बनाया जाता है, उसे पेपर मिल कहते हैं। छापे खाने का आविष्कार हो जाने के कारण आजकल मेरी मांग बढ़ती ही जा रही है। जहाँ देखो वहाँ मेरा ही बोलबाला है। कोई भी देश ऐसा नहीं है जहाँ मेरा प्रयोग ना किया जाता हो। पत्र पत्रिकाएँ, समाचार पत्र, पुस्तकें, फॉर्म, लिफाफे आदि सभी मेरे ही कारण बने हैं। ज़्यादा क्या कहूँ, करेंसी नोट भी तो मुझसे ही बनता है। आजकल मेरा उपयोग अनेक प्रकार की वस्तुएँ बनाने में भी किया जाता है, जैसे थैले, सामान रखने के लिए गत्ते के कार्टन और डिब्बे, पेपर प्लेट आदि। मुझे खुशी है कि संसार की उन्नति में मेरा बहुत बड़ा योगदान है। कभी-कभी मेरा मन दुखी भी हो जाता है, क्योंकि मेरे कारण लाखों पेड़ काटे जाते हैं। आज पेड़ों के कटने से संसार में तरह-तरह की समस्याएँ उत्पन्न होती जा रही हैं। कहने का तात्पर्य यह नहीं है कि मुझे बनाया ही ना जाए, बल्कि मुझे बनाने के लिए जितने पेड़ काटे जाएँ, उससे अधिक लगाए जाएँ। मेरा प्रयोग सावधानी पूर्वक किया जाए। बच्चों को ध्यान रखना चाहिए कि मेरा दुरुपयोग कभी भी ना हो। मुझे फाड़कर इधर-उधर ना फेंके, बल्कि फिर से लुगदी बनाकर मुझे नया जीवन दें। हमें इसे पुनर्निर्माण अर्थात रिसाइकलिंग कहते हैं। आजकल प्रत्येक पाठशाला में बच्चों को लुगदी से मुझे बनाने का गुण सिखाया जाता है। पश्चिमी देशों के लोग इस विषय में जागरूक हैं। इस विधि के द्वारा वे पुनः मुझे बना लेते हैं। हाँ, जब मेरी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं होती तो मुझसे थैला, गत्ता आदि बना लिया जाता है। बच्चों, आप सभी मेरा भरपूर उपयोग करो, लेकिन बर्बाद मत करो। मूल्यपरक तथ्य, कागज के उत्पादन में कौन-कौन से साधन प्रयोग में आते हैं? आइए पहले शब्द वाटिका देख लेते हैं। सुरक्षित, संभाल कर, सेफली, संभव, मुमकिन, पॉसिबल, आविष्कार, खोज, इन्वेंशन। क्या आप जानते हैं कागज के आविष्कार को लेकर इतिहासकार एक मत नहीं है। कुछ इतिहासकारों का मत है कि कागज का आविष्कार सबसे पहले मिस्र में हुआ था। कागज का आविष्कार ईसा के लगभग 1400 वर्ष पूर्व मानते हैं। शब्द वाटिका, सपाट, समतल, फ्लैट, विचार, योजना, ख्याल, आइडिया, क्वालिटी, मोटा, स्थूल, थिक, तरीका, प्रणाली, पद्धति, मेथड, निखारना, साफ करना, टू रिफ्यूज, कोशिश, प्रयास, ट्राई, गर्व, अभिमान, प्राउड। खोजबीन, इंटरनेट गतिविधि, छापने के आविष्कार के विषय में इंटरनेट से जानिए और उसके बारे में अपनी कक्षा में बताइए। शब्द वाटिका, छापे खाना मुद्रणालय, प्रिंटिंग प्रेस, मांग, तकाजा, अनुरोध, डिमांड, उपयोग, प्रयोग, यूज़, उन्नति, विकास, डेवलपमेंट, योगदान, अंश, कंट्रीब्यूट, दुरुपयोग, गलत इस्तेमाल, मिसयूज, पुनर्निर्माण, फिर से बनाना, रिकंस्ट्रक्ट, जागरूक, मुस्तैद, चौंकना, विजिलेंट, बर्बाद, प्रबल, तहस नहस, रुइंड, डिस्ट्रॉयड। क्या आप जानते हैं? रुपए ने जब कागज़ का रूप लिया तो अनेक तरह के लाभ हुए। रुपए का कागज़ का रूप लेने से वस्तुओं का विनिमय बहुत सरल हो गया। नैतिक शिक्षा एवं मूल्य। हमें कागज़ की बचत बचत वनों को बचाने के लिए करनी चाहिए। लगभग एक टन कागज़ बनाने के लिए सत्रह वृक्षों की आवश्यकता होती है। कागज़ की बचत से वनों के साथ साथ हानिकारक रासायनिक पदार्थ, जल तथा ऊर्जा जो इसको बनाने में प्रयुक्त होते हैं, को भी प्रयुक्त होते हैं की भी बचत होती है। धन्यवाद बच्चों, फिर मिलेंगे किसी और कक्षा में।